आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेर जरू करें सबसे पहले हम जीरा राइस बनाते हैं जिसके लिए हम ले रहे हैं घी ले रहे हैं हम उसमें राइस हम घी में बनाएंगे और मैंने एक कटोरी राइस ये भीगो के रखती हैं लगब उसको 15-20 मिर्ट हो चुके हैं जीरा राइस बनाने के लिए हमको जीरे की ज़रत है इसलिए हम डालेंगे इसमें फुल टेगो स्पून जीरा आप थोड़ा ज्यादा भी डाल सकते हैं और कंपी मैंने ये मीठी निन की पती करी लीव्स सुखो के रखी है मैं इसमें डाल रहे हूं मीठी निन की पतियां जितने चावल डाले जाते हैं उससे डबल हम पानी डालते हैं इसलिए हम डालेंगे एक कटोरी पर लबब दो कटोरी से थोड़ा सजादा पानी अब पानी को हम बॉयल होने देंगे इसमें हम डालेंगे एक छोटा चर्मच नमक अब हमारा पानी बॉयल हो रहा है इसमें डालेंगे चावल हलका से इसको चला देंगे हमने गैस को तेज कर दिया है और हम अभी उल्टा ढखकन इस तरीके से रखेंगे और तक यह पानी जो उबाल आता है तो निकल के बहर गैस पे ना आ जाए इसमें थोड़ा से इसको हलका हमने खुला रखा है अब हम करते है राजमा की तयारी मैंने यह राजमा राज पर भिगो के रखा था और इसमें मैंने थोड़ा सा नमक डाल कर इसको तीन से चार सीटी लगा के बॉल कर दिया है बहुत अच्छे से राजमा भिगोते समय है जब भी हम भिगोते हैं तो हमको समझ में नहीं आता है कि हम राजमा कितना किस साब से डाली जिस तरह से मैं डालती हूँ मैं उस तरीके से आपको बताती हूँ आपका अंदाज अपना होगा डालने का पर अगर हमको कभी एक गैस दो जादा आ जात फिर उसे साब से ये दो, ये तीन, ये चार, ये देखी लगवग चार जनों का राजमा इतना सफिशेंट हो जाता है तो आप इस तरीके का नाप भी आप राजमा में ले सकते हैं, छोले भी इसी तरीके से आप नाप सकते हैं ये देखें, पानी हमारा अब बिल्कुल कम बचा है, अब हम गैस को स्लो पे कर देंगे और धबकन बिल्कुल बंद कर देंगे जब तक हमारे चावल सिम पे पकें, तब तक हम बनाते हैं राजमा राजमा मैं सर्सों की तेल में बना रहे हूं, आप किसी भी ओयल में घी में बना सकते हैं मैंने के लिए सर्सों का तेल अब मैं इसमें डाल रहे हूं दो हरी मिर्चे, एक तेज पत्ता जीरा, एक बड़ा चमच मैं बड़ी लैकी साबुट डाल रहे हूं, आप इसका पॉबड़ी बना के डाल सकते हैं या आप इसको बार में निकाल भी लें, पर दाने मूं में लगते हैं इसलिए हम जब प्यार को इसके साथ मैश कर लेंगे तो फिर नहीं लगेगा मार्केट का पेस नहीं लिया है, हमने अध्रक्रेशन को किसके रख रहा है, इससे अच्छी कुछ भूआएगी इससे अपनी सब्जी को बहुत अच्छा प्याजर आएगा अब हम इसमें डालते हैं कटीनी प्याज, जो बारी काटके रहते हैं हमें यह तीन बड़ी प्याज है अच्छा रहा है जआज प्याजर को भूएगा अच्छा पेजाने भूटते हैं जब तक हमारी प्याद लालू हम उसको बूनते हैं हम चावल को देख लेते हैं जब तक हमारी चावल बनते होंगी हम चावल चेक कर लेते हैं कि चावल बन चुके हैं और हमारे जीरा राइस बन चुके हैं हमारे राइस बन चुके हैं अब उसको ढखन लगाके और गैस बन करके रख देते हैं हमारे प्याज भी देखें ये कलर आच चुका है थोड़ा सा थलका ही बूना है हमने इसको ये कलर आएगा थोड़ा सा ब्राउन होगा है अभी हम इसको मैश करने के बास बाकि दूनेंगे अब हम इसमें डाल रहे हैं कश्मीरी लाल मिर्च वन टीब स्कून हाफ टीबल स्पून हल्दी पाउडर हमने चाट अमटर की प्यूरी बना के रखिए अब हम इसमें डालेंगे टमाटर अब हम इसमें डालेंगे टमाटर इसमें डालें नमाट अब हम इसको ग्राइंडर से ग्राइंड करेंगे चलिए इसको ग्राइंड करते हैं ग्राइंडर से हमने इसको ग्राइंडर से ग्राइंड कर लिया है अब इसमें डालेंगे राजमाटर राजमा का पानी हम अभी नहीं डालेंगे सिर्फ राजमाटर अब हम इसको अच्छे से भूनें के सब्जी को ताकि तेरी भी निकलाए और सब्जी बहुत अच्छे से भून जाए हाला कि हमने इसमें बहुत थोड़ा सा तेर डाला है इसलिए हम एक मर्लाय का चम्मच उसमें डालेंगे मैं डाल रहें उसमें कसूरी मेथी एक चमच सूखा दनिया एक टेबल स्पून घर की दूद की मलाय एक चम्मच इसमें मैंने फ्रेश क्रीम डाला मैंने राजमा के उपर गरम मसाला नहीं डाला है आप गरम मसाला पाउडर लास्ट में सर्व करते समय जरूर डालें अगर आपको अच्छा लगता है तो अब इसमें हम डालेंगे यह जो राजमा का पानी है वह हम इसमें डालेंगे अब इसमें थोड़ा और पानी डालेंगे क्योंकि हमको ग्रेवी रस चाहिए बहुत ही अच्छे राजमा मने हैं हमारे अब हम कुकर को बन कर देते हैं कुकर को बन कर देते हैं और सम पर हम इसको एक सीटी लगा देते हैं हमने इसको पांस से साथ मट सिम पर रखा था अब हम देखते हैं अपने राजमा को बहुत खुश्बु आ रहे है अच्छी और हमारे राजमा एकदम तैयार है आई हम राजमा को साब करते हैं आई हमने जीरा राइस बनाए हैं तो बीशाब करते हैं कर दो है कर दो है अच्छी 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 आई झाल झाल मैं अपने हर वीडियो में आपको एक टिप बताया करूंगी लास्ट में आज की टिप यह है कि जब आप ओवरनाइट अगर राजमा भिगो नहीं पाते हैं या छोले नहीं भिगा पाए हैं और आपको दुपर में छोले बनाने हैं तो आप उनको एक होटपोट लेके फुल गरम पानी करके उसमें डाल दीजिए और साथ में सोडा डाल दीजिए और होटपोट बंद कर दीजिए इससे राजमा फूल जाएंगे या छोले फूल जाएंगे और दो तीन घंटे में ही आप उनका यूज लगबक तीन घंटे में आप उनका यूज कर सकते हैं दान्य वाद